असलालेकूम कैसे हैं आप सब आज हम काफी दिनों के बार मैंने सूचा चले चने और आलू की चाड बनाए जाए क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा है तो दिन के टाइम यही होता है कि कोई अच्छी सी ऐसी चीज खाई जाए जो मज़ेदार हो मेरे जहन में आया चले चने की चाड बनाते हैं वेजीटेबिल के साथ इसी तरह आप कुछ वेजीटेबिल भी खाई जाएंगी चाड शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल पे लाइक और सब्क्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दिया करें ताके मेरी वीडि अब देख रहें जर्दा कलर डाला और यह चने मैंने वाइल करके रखे होए एक प्याली जितने हम चने डालेंगे हमारा बाल अच्छा वासा त्यार हो जाएगा सबसे पहले इसमें मैं डालूंगी यह प्यास साप में यह खीरा बारी काट लें तीक है यह शिमला मिरच गाचर यह देखें कितनी कलर्फुल बन जाएगे हमारी यह इसके साथ यह बंकों भी है टिमाटर और टिमाटर के बाएब बगाएर तो चाट बिल्कुल अधूरी सी लगती है यह टिमाटर अच्छा इसमें ना हरी मिर्च आपकी मर्दी यह शिमला मिर्च में डाली है लेकिन हरी मिर्च यह तूंकर टीक ही है मैं इसलिए कम थोड़ा सा डाल ज़ेंगे अच्छा सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमक खस बेजाएका कि मैंने चने बॉयल करते हुए उसमें भी नमक शामिल किया था और आलों में भी ठीक है ताके वह फिके भीके से नहीं रहते यह मैंने नमक डाला बीच में उटी हुई लाल मिर्च यह धनिया पुटा हुआ इसकी बहुत प्यारी फुश्बू आती है साथ ही यह इसमें जाएगा मैंने पहले नमक कम डाला था कि टेस के लिहाज से इसमें मैं आप डालूंगी काला नमक और आप जाएगा चाथ मसल नुनुनुनुनुनुनुन जीड़ा इसको बहाँ पे मसल कर बहुत अच्छा फ्लेव दाना हैए यह देखी ज़िए और शुनुनुनुनुनुनुनुनुन। सबसे में चीज़ आप सोच रहे होंगे क्या रह गया धनिया की खुश्बू और चार्ट में धनिया ना हो थोड़ा सा हमने इसमें धनिया डाला अब इसमें डालेंगे हम कि यह मैंने डही फ्रेज में रख्ते रायता बना लेती हूं मैं धनिया और हरी मिर्शिका और अ इसके साथ मैं यह आपने अलग से हरी मिर्षी को और धनिय करायतान मत डालें इस तरह से दई में मिक्स कर लें और ये इमलीठी खटी चटनी से ही साथ में हम डालेंगे मीठी चटनी ये आपके उपर डूपेंड है आप ज्यादा कम ज्याता कर सकते हैं अब इनको हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ये देखें चने और आलू की चार्ट प्रेडी हो गई है बिल्कि फ्रेश फ्रेश बनाकर उसी टाइम आप सर्फ करें क्योंकि गर्मी है और दुपेर के टाइम लाइट से कोई चीज खाने को हो ये बहुत बैतरी चीज़ है आप भी जरूर ट्राइब करें अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद है मेरे चैनल पर लाइक और सब्क्राइब जरूर करें अपनी दौाओं में यार रखें और साथ साथ मेरे चैनल पर लाइक और सब्क्राइब जरूर करें आप लोग देख रहे हैं आपके व्यूस में देख रहे हूं देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल पर सब्क्राइब भ को मुद बहुत शुक्रिया इंशाला नहीं रसिपिके साथ फिल में तें को के वी अलाह आफेश्ट